हाओ अहलो फेंद आज हम बौ।सुन्तोत हैं डिजयन बनाएंगा तो यह जैन आम कैसे मनाने में आपको बताऊंगी इस डियान के लिए हमें 8 के मल्टी में ये फंद लेने और दो फंदें को ब्राबर करने के लिए ई दो फंदें चीज़ के लिए लेने हैं तो डिजयन को बनाना स्टार्ट करते हैं इस डिजयन को आप जैन से स्वेटर कोटी गार्डिकन किसी पर बनाएंगे अच्छा लगेगा यह डिजयन तो पहला फंद हम उतार लेंगे उसके बाद दागा पर तरफ करके दो फंदे उल्टे बुनेंगे दागा दूस तरफ करके तीन फंदे सीधे बुनेंगे दो तीन फंद सीधे बुन लिए और दो फंदों को जिस्ट करेंगे इस फंदे को इदर लाएंगे और दूसरे फंदो से पहले इसको इस फंदे को इस स्थाहीए ब Jacobs गोर presents को इस्पनеюсь को एक कि इसको बिना नहीं ने तो जो आइसे सिद्ता बोर देने मिना जो में इधर किया महmospand уह कि बोरको अब इस फंदे को को रहा है इसके बाद एक है दो यह एक दो तीन चार पांच छैसाथ आठ आठ नो दस दस फंदे होगे इन्हें दस फंदों को फिर रपीड करेंगे फिर एक और सुरित पहले दो फंदे उल्टे मनाएंगे दो फंदे उल्टे कि दी और दुश दूने tree इन फंदे और सहुने के बाद सुसक्राओं आसे उतार के इस फंदे को इस Lave तार लेंगे अब इस संबे को वीन गूहएं तो इस फंदे को बार लेंगे और से मूछ लेंगे फिर उसके बाद 3 फंडे सीधे मूलेंगे डगापुन तरफ करके 2 फंडे उल्टे मूलेंगे एक दो तीन चार पाँच छह साथ आठ नो दस फिर एक दो तीन चार पाँच छह साथ आठ नो दस फिर दोबर तिसरा हमारा hai Rabian है बिजयन शुरूर हो गहे दोसे उल्टे बुनने के बाद तीन सीधे उख ऐख एक क्दो कर यह तीन अब जो यह इटरों कर लेंगे और इस फंदे को इस तुम उतार के अब इस पंदे को भून विसे सीधा बोल लेंगे फिर तीन फंदे एक तीन फंदे सीधे बोल लिए अब दागा पर तरफ करेंगे तो फंदे हमारे एक्स्टा है ये उल्टे बोल लेंगे एक दो लास्ट का एस्टीज का सीधा अब हम दूसरे सलाई पर आ गए है तो दूसरे सलाई हमारे कैसे बने बता देती हूँ परला फंद आएस्टीज का दागा दूस्टे दो फंदे सीधे और आठ फंदे उल्टे एक दो तीन चार पांच चैए साथ आठ तर फिर दो फंदे सीधे दागा पने दूसरे एक दो तीन चार तर फिर दो फंदे सीधे दागा पने तरफ फिर आठ फंदे उल्टे दो तीन तीन चार पांच चैए शाथ आठ दागा दूस तरफ दो फंदे सीधे लाष्ट का एस टीज़ का लो जो उल्टी सलाई है हर बार हमें ऐसे ही बनानी है एक बार मैंने आपको बता दिए अब हम तीस सलाई पर आगे पहला पंदा एस टीज़ का इसे उतार लेंगे दागा पर दो फंदे उल्टे बुन लेंगे एक दो दागा दूस तरफ करके आप दो फंदे सीधे बुनेंगे एक और यह दो दो सीधे बुनेदे अब इस फंदे को इधर लाएंगे इस फंदे को इधर लेका आएंगे इसे ऐसे उतार लेंगे बूनेंगे नि और इसे सिधा बूनेंगे अब हम क्या करें दो फंदे हमारे इदर रह गए हैं और दो फंदे हम अब यहां रखेंगे सीधे और इन दो फंदे को इस फंदे को यहां लाएंगे इस फंदे को यहां लेके आएंगे तो पहले बैक से इस फंदे को ऐसे उतार लेंगे और जो यह फंदे को ऐसे ही उतार लेंगे और इस फंदे को ऐसे ही उतार लेंगे फिर दो फंदे सीधे हमारी तो अब की बार दो फंडों को हमने इनका इनको बदला है इस फंड़ला Yes फंदी को इस फंदे को इद człby गिग्या है तो यह और इस फंद्गो को हम बूट लेंगे रेले टेट रेका हम ऩे और इस फंद्ग को यहां लाएंगे अच्प फंद्ग्ज को इधर लेका नाए तो पहले इस देखो इस अतारेंगे उसे पहले इसे कि इथा फंदे को लाने हमें पहले बैख लूप से इसे उतारेंगे और इसे उतार लेंगे इस फंदे को सीधा वूलेंगे कि ऐसे सीधा बुल लेंगे और इस फंदे को वापिस से उतार लेंगे से बुलना नहीं हमें फिर दो फंदे कि D Everything दागका पने तरफ त्यसिर रफ बिजएन शुरूए गए दो फंदे इलटेंगो laying दो 2013 new दो दो फंदे colder बूनने के बाद अब जो यह बंद इस तर लाएंगे और इस फंदे को कि इदर लेरेंगे पहले इस इस लाई मैंशे उतार लेंगे और इस इस लाई मैंसे उतार पो अपो उतार लेंगे अब इसे बूखनेंगे नहीं है एसे बिना बूने ही इस उतार लेड़ा है भी इस बाद इस फंदे को यहां लाएंगे और और इस फंदे को इदर लेके आ रहे हैं तो पहले इसे बैक लूप से करके इस फंदे को इसमें उतार लेंगे और इस फंदे को तो हम सीधा भूल लेंगे इसे सीधा भूल लेंगे और जो फंदा हमने इदर किया है इसे ऐसे ही उतार लेंगे अब दो फंदे सीधे बूल लेंगे एक और दो उल्टी सलाई जैसे मैंने बताई थे आपको वैसे ही हमने बनाना है दो फंदे सीधे बनने और आठ फंदे उल्टे बूलने है तो पूर्च सलाई हमारी ऐसे ही बनेगी तो उल्टी सलाई चोथी बनाकर फिर मैं आपको पांच पांच मिसलाई पर आगे हैं यह डिजैन कुछ ऐसे बनेगा तो पांच मिसलाई बता देती हैं पहला फंदा हमारा इस फंदे को गेदला नहें है तो पहले इसे ऐसे कर लेंगे और इस फंदे को इसमें उतार लेंगे पर इस फंदे को सीधा बूलेंगे पर जो फंदा यह उता था इदर लाएं इसे हमें सीधा ऐसे ही उतार लेना है उसके साथ सीधा बूल लेना है फिर एक फंदा सीधा बूल लेंगे दो फंद्ड हमारे सीधे बुने जाएंगे बीच में दो फंद्ड हमने पहले इसे बद ले इसे इसमेन चेंज कीए था तब पूंद्ड ओब से पहले इसमेरे को और इसे उतारींगे इस फंदे को तो बून लेंगे तो इसे ऐसे ही उतार लेंगे अब एक फंदा हमारे पास बच्चा है सीधा बून लेंगे जागा दूसरा फिर दूसरा हमारा रिजयान शुरू हो जाएगा दो फंदे उल्टे एक फंदा सीधा अब यहां पर चेंज कर लेंगे फंदों को पह अब दो फंदे बीच में सीधे बूलेंगे एक ment죠 अब चाह करेंगे ये फंद जो आगेज़ किया था अब इसके सास्सक्पंद्धारें के साथ चेंजे कर लेंगे इस फंद्ध को इताराें मैं इसे ऐसे उतार लेंगे और सीधा बूलेंगे यह को इसे ऐसे उतारले एक फंद दाव रिखा सिधा रच्ष दागा पनी तरफ दो फंदे उल्टे एक सिधा वो दौуск रूएंगे और यहां फंदं चैंज ये कि दूदे बोने लैंगे 5 20 फॉक्स बुद लाएंगे इस फंद 2 बैक लुक्ष से पहले इसालय में उतारके इस फंदे बो ऑन रेंगे और इस सिधह अ पृस्थे ३ट को ऱ यह इस समूने सिधा ब्रें सैंद्व फिर 10 10 सीधह 12 एक हमारी जैसे पर गताया थी पहले दूसरी सलाई वैसे बुनना है तो छटी सलाई बुनकर फिर में आपको साथ में सलाई बताती हूं है अब हम साथ में सलाई प्यागी है हमारा डिजैन कुछ ऐसे बन रहा है कि आठ में सलाई बना लेते हैं पहला फंद ऐस्टीश का वाश से उतार लेंगे दो फंदें उल्टे in दो दागा दूश तरफ हम याप कोई फंद सीदह न बुनेकिशवण से इस फंदे को इस साइड पर ले आएंगे कि इस फंदे को बुनना नहीं हमें से इस फंदे को बुनेंगे अब एक दो, तीन और ये, चार, चार फंदे हमारे सीजे बूलेंगे, अब ये फंदे इदर लाएंगे, इस फंदे को इदर लाएंगे, पर बैक से इस फंदे को ऐसे उतारके, इसको इसमें उतार लेंगे, और इस फंदे को बूल लेंगे, और इस फंदे को उतार लेंगे, बुलना जाना है पहले इस फंद्व को ऐसे उतार के फिर इसे इसलाई में उतार लेंगे उसे इसे उतार लेंगे उसे सिधा बुन लेंगे एक सिधा बुलते हुए अब यहां भी एक फंद्व रह गया है अब इस फंद्व को बैक से ऐसे उतार लेंगे उसे सिधा बुल लेंगे फंद्व को इसे इसे ही उतार लेंगे तब आपने तरफ को तो फंद्व इंटे की एक दो तेन च्यार वाइए पाँच पीस न्राइब को इस ब मुद्र लाएंगी इसको इदर लाएंगे बैक लूप से पहले इस पंदय को ऐसे उतार लेंगे वह से ऐसे उतार के को इसे सीधा बोल लेंगे और इस वंदे को उदार लेंगे ठाग अपने तरफ करके और आठ मी शलाई बुनके फिर मैं आपको नो मी शलाई बताती हूँ तब तक मैं आठ मी शलाई बुन लूँ तो आठ स्लाईों में हमारे डिजैन ऐसे बन गया है कैसे अब इन ही आठ स्लाई को दोबारा से रिपीट करेंगे तो यह डिजैन आगे बनता जाएगा तो आठ स्लाई बनगे नो मी स्लाई में एक बर आपको फिर बता देती हूँ जैसे पहली स्लाई बनाए थी वैसे ही नो मी बनेंगी दागा अपनी तरफ कर लेंगे दो फंदे उल्टे बुन लेंगे दागा दूस तरफ करते हूँ तीन फंदे सीधे बुनेंगे एक दो और यह तीन और जो इस फंदे को ऐसे उतार लेंगे और इस फंदे को ऐसे उतार के इसे बिना बुने ही ऐसे रखेंगे और इस फंदे क सिधा फूल लेंगे तीन फंदे सीधे बूल लेंगे एक दो तीन तो दस फंदों पे एक दो तीन चार पांच चैसे साथ आठ नो दस दस फंदों पे यही डिजन इस आगरे पीट करेंगे दो फंदे उल्टे बुन लेंगे दागा दूस तरफ तीन फंदे सीधे बुन लेंगे तीन फंदे सीधे बुन ली उसके बाद इस फंदे को इस सलाई में उतार के इसे सीधा बुन लेंगे इसे ऐसे ही उतार लेंगे वो इसे सीधा बुन लेंगे फिर तीन फंदे सीधे बुनेंगे एक दो तीन जब शुरू में हमने यहां पर दो फंदों को काहेर बदल किया था यहां भी कर सकते थे पर मतलब अगर यहां करते तो हमारे पास फंद्य नहीं बचने थी इसलिए हमने थी से लाई में यहां पर इससे बदलेंगे जब ममारे थी से लाई आई कि तब उसे बदलेंगे भी पे बना और पाद कि दोस्ते दूसरे राटने सीधे फंदों को बदल लेंगे इसे वैसे ही उतारेंगे मूनेंगे नी फिर तीन फंदे सीधे बूल लेंगे तो उल्टी स्लाई हम जैसे बना रहे थे वैसे ही बनेगी तो आगे ऐसे डिजैन को आप बनाते जाएंगे तो यह डिजैन आट सलाई है वैसे बनता जाएगा तो मैंने नो मिसलाई आपको बता दी हमने ऐसे बनानी है तो अगर आपको यह डिजैन अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कर दें थैंक यू